बिजली बिल का बकाया वसूल करने जाने वाले महावितरण की टीम पर हमलों की घटना बढ़ती जा रही है। कुछ दिन पहले ही भामटी इलाके में एक महिला व उसके दो बेटों ने पाँच हजार रुपए बकाया के चलते बिल वसूली करने गई टीम पर लोहे की रॉड से जानलेवा हमला कर दिया था। उस घटना के बाद अब खापरी में एक बिजली कर्मचारी पर ग्राहक ने चाकू से हमला कर दिया। हालांकि इस हमले से कर्मचारी ने खुद को किसी तरह बचा लिया। आरोपी के खिलाफ पुलिस में मामला दर्ज किया गया और उसे गिरफ्तार कर लिया गया। मामला खापरी पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले खापरी का है।
सेलू उप विभाग के बिजली कर्मचारी छगन बागड़े बकाया बिजली बिल वसूली के लिए ग्राहक संदीप उड़ान के घर पहुंचे। उन पर तीन महीनों का बिजली बिल बकाया था। बागड़े ने उनसे बिल जमा करने का निवेदन किया, लेकिन संदीप बहस करने लगे, गाली गलौज शुरू कर दी और फिर अचानक ही चाकू निकालकर उन पर हमला कर दिया। किसी तरह उन्होंने खुद को बचाया और वहां से निकल गए। तत्काल आला अधिकारियों को सूचना दी। सूचना मिलते ही कार्यकारी अभियंता स्वप्निल गोतमारे, सहायक अभियंता धम्मदीप जीवतोड़े, उप कार्यकारी अभियंता मनोज खोड़े पुलिस थाना पहुंचे और आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज करवाया। पुलिस ने विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। लगातार बिजली बिल वसूलने और बिजली कनेक्शन काटने की कार्रवाई करने जाने वाले टीम के कर्मचारियों पर जानलेवा हमले हो रहे हैं। बीजेपी विधायक कृष्णा खोपड़े ने ऊर्जा मंत्री नितिन राउत से सवाल किया है कि बिजली कर्मियों को सख्ती से बिल वसूलने का आदेश तो दिया जा रहा है, वसूली का टारगेट भी दिया जा रहा है, लेकिन उनकी सुरक्षा का इंतजाम क्यों नहीं किया जा रहा? कर्मचारियों की जान खतरे में आ रही है। विद्युत विभाग की तिजोरी भरने के लिए जिन कर्मचारियों की जान धोखे में डाली जा रही है, उन्हें पुलिस सुरक्षा देने की जिम्मेदारी ऊर्जा मंत्री व इस सरकार की है।